और बड़ी अपडेट ये कि कई इलाकों में रूस पर भारी पड़ रही है Zelenskyy की फौज। यूक्रेनी सेना ने रूस पर दागी है मिसाइलें। रूसी फौज को यूक्रेनी सेना ने संभलने का मौका भी नहीं दिया। जंग के मैदान से आई यूक्रेन के पलटवार की लेटेस्ट तस्वीर।
न हौसले कमजोर पड़े, न इरादे डिगे हैं। जंग के 105 दिन गुजरने के बाद भी यूक्रेन का ये जज्बा पूरी दुनिया को हैरान करने वाला है। यूक्रेन ने रूस पर एक बार फिर से जोरदार अटैक किया है। यूक्रेन ने रूस पर दनादन इतनी मिसाइलें दागी हैं कि रूसी सैनिकों को संभलने तक का मौका नहीं मिल रहा। यूक्रेन के कई हिस्सों में रूस ने भले ही बढ़त बना ली हो, लेकिन जंग के एक बड़े मैदान में रूसी सैनिकों के पांव उखड़ चुके हैं। आसमान से लेकर जमीन तक यूक्रेन ने रूस के खिलाफ मजबूत मोर्चाबंदी की है। जल, थल, वायु कोई ऐसी जगह नहीं है जहां पर घात प्रतिघात न हो। रूस और यूक्रेन के बीच 105 दिन बाद भी प्राणघातक हमले जारी हैं। दूसरी तस्वीर में भी यूक्रेन ने रूसी फौजियों पर जोरदार हमला किया है। आमने सामने की जंग में यूक्रेन रूस पर तोप से बारूदी बौछार कर रहा है और रूस को संभलने तक का मौका नहीं दे रहा। जंग के मैदान से आई ये लेटेस्ट तस्वीर बता रही है कि यूक्रेन की जमीन से उठने वाले ये शोले अभी कई शहरों को तबाही की जद में लेंगे और जंग के मैदान में कभी यूक्रेन तो कभी रूस हावी होगा।
और रूसी सेना का लुहांस्क ओब्लास्ट पर बड़ा दावा। लुहांस्क ओब्लास्ट की 97% इलाके पर कब्जा हो गया, ये रूस का दावा है। रूस के रक्षा मंत्री ने कहा कि 97% इलाके को यूक्रेन से हमने मुक्त करा लिया, लुहांस्क ओब्लास्ट के।
कीव और खार्किव के हाथ से निकलने के बाद रूस ने अपना पूरा फोकस पूर्वी यूक्रेन पर किया था। मकसद डोनबास को कब्जे में लेकर यह साबित करना था कि रूस ने यूक्रेन के एक अहम हिस्से को कब्जे में ले लिया है। पिछले एक महीने से रूस डोनबास में इसी कोशिश में लगा है। अब डोनबास को लेकर रूस ने बड़ा दावा किया है। रूसी रक्षा मंत्री सर्गेई शोइगु ने डोनबास के लुहांस्क प्रांत के 97% हिस्से पर रूसी कब्जे का दावा किया है। donetsk और लुहांस्क डोनबास के ही दो अलग प्रांत हैं जिन्हें जंग की शुरुआत से पहले रूस ने आजाद देश घोषित किया था। डोनबास में रूस समर्थकों की बड़ी आबादी है, जिसकी वजह से रूस को यहां जंग जीतना ज्यादा आसान लग रहा था। रूस के रक्षा मंत्री सर्गेई शोइगु ने एक टीवी इंटरव्यू में लुहांस्क को आजाद कराने का दावा करने के साथ साथ सेवरोडोनेस्क शहर के रिहायशी इलाकों पर रूसी कब्जे का दावा किया है। सर्गेई ने यह भी दावा किया है कि अगले कुछ दिनों में सेवरोडोनेस्क के इंडस्ट्रियल इलाकों पर भी रूस का परचम लहराएगा और डोनबास पूरी तरह से रूस के कब्जे में आ जाएगा।
इधर रूसी सेना का यूक्रेन के कई शहरों पर जबरदस्त हमला हुआ है। खार्किव में रिहायशी इलाके पर अटैक, एक की मौत और 3 लोग घायल हैं। डोनबास में यूक्रेनी सेना के 3 जवान घायल हैं। रूसी सेना के हमले में यूक्रेन का फाइटर हेलीकॉप्टर भी तबाह हो गया।
रूस यूक्रेन जंग में भले अमेरिका से लेकर nato देश अपना अपना रोल अदा कर रहे हों, लेकिन जंग के मैदान में अगर सबसे ज्यादा किसी को नुकसान हुआ है तो वो है खुद यूक्रेन। 105 दिन बाद भी यूक्रेन से आ रही तस्वीरें बता रही हैं कि जंग की सबसे बड़ी कीमत आम लोगों को चुकानी पड़ रही है। दोनों पक्षों की बमबारी में पूरा यूक्रेन बर्बाद हो चुका है। रिहायशी मकान खंडहर में तब्दील हो चुके हैं। जो लोग यूक्रेन से पलायन करने में नाकाम रहे, उनका हर दिन कितने खौफ में गुजर रहा होगा, इन खौफनाक तस्वीरों को देखकर अंदाजा लगाया जा सकता है। खार्किव में रिहायशी इलाकों पर रूसी बमबारी में एक शख्स की मौत हो गई और 3 लोग गंभीर रूप से घायल हो गए। खार्किव के मेयर के हवाले से ये खबर सामने आई है। रूस चुन चुन कर यूक्रेन के हाईटेक हथियारों को निशाना बना रहा है। अमेरिका से मिली M109A3GN स्वचालित बंदूकों को रूस ने तबाह कर दिया। रूसी अटैक के बाद पूरा इलाका धुआं धुआं हो गया। इस बीच जंगी मैदान से एक और वीडियो सामने आया है, जिसमें रूसी Su-30SM helicopter Ukraine के Mi-17 transport helicopter पर हमला करता नजर आ रहा है।
रूस यूक्रेन जंग पर अमेरिकी थिंक टैंक का बड़ा बयान। रूस पर परमाणु हमले के बिना nato की जीत मुमकिन नहीं है। रूस पर परमाणु हमला करने पर विचार करे अमेरिका।
क्या रूस पर न्यूक्लियर अटैक किए बगैर nato इस जंग को नहीं जीत सकता है? अमेरिकी थिंकर ने जो बात कही है उससे यही इशारा मिल रहा है। इस बात से राष्ट्रपति जो biden की बेचैनी बढ़ सकती है। अमेरिकी थिंकर के मुताबिक रूस पर परमाणु हमले के बिना nato युद्ध नहीं जीत सकता और जिसकी वजह से अमेरिका पर लगातार दबाव बढ़ रहा है। अमेरिकी थिंकर के मुताबिक दुनिया के कई एक्सपर्ट्स ने तो नो फ्लाई जोन घोषित करने की सलाह दी है और यूक्रेन में सैनिकों की तैनाती की नसीहत दी है, लेकिन इससे रूस के खिलाफ मिशन पूरा नहीं हो सकता। इससे nato को ही भारी नुकसान का सामना करना पड़ सकता है। भारी तादाद में nato सैनिकों की जान जा सकती है और मुमकिन है कि ऐसे हालात में अमेरिका पर दबाव बढ़ेगा और इस दबाव से निकलने के लिए अमेरिका को न्यूक्लियर हथियारों का इस्तेमाल करना पड़ेगा। रूस यूक्रेन जंग के पहले दिन से अमेरिका रूस पर आक्रामक रहा है। वॉशिंगटन की तरफ से nato को और मजबूत करने पर काम किया जा रहा है, उसका दायरा बढ़ने की स्ट्रेटजी पर काम किया जा रहा है ताकि रूस पर ज्यादा से ज्यादा सैन्य दबाव डाला जा सके। इसी मकसद से फिनलैंड और स्वीडन की सदस्यता पर biden प्रशासन की तरफ से काम चल रहा है।
अड़ी सोमवार से शुक्रवार शाम 6 बजे सिर्फ TV9 Bharatvarsh पर।